So hello friends, welcome to DesitravellerRashmi. So आज हम बात करने वाले हैं DesitravellerRashmi के माध्यम से कि आप tax class change to 3 कैसे करोगे। जैसे कि आप सबको पता है कि मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है जिसमें आपको tax class change आप 3 कर सकते हो, लेकिन एक आपको फेयर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा कि एल्स्टर क्या है और एल्स्टर के थ्रू हम किस तरीके से उसे यूज़ कर सकते हैं और उसको कैसे हम रजिस्टर कर सकते हैं। सो आई होप आप लोगों ने पार्ट 1 वाला वीडियो देखा होगा। अगर पार्ट 1 वाला वीडियो नहीं देखा है तो जाके चेक कीजिए DesitravellerRashmi में और वो ज़रूर देखिए। तो अब हम बात करेंगे कि एल्स्टर के थ्रू आप कैसे Tax class change 3 कर सकते हो। बेसिकली एक चीज़ मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि आप अगर ये वीडियो देख रहे हो तो आपको मैं ये एज्यूम करता हूँ कि आपने ऑलरेडी एल्स्टर में रजिस्टर कर दिया है और आपको सिक्योरिटी की आ चुका है पोस्ट ऑफिस से। तो अब हम चाहते हैं, मैं शेयर करता हूँ स्क्रीन और मैं आपको शो करता हूँ कि how to change your tax class, whatever tax class it is right now, if it is tax class 4 और tax class 1 to 3। Purpose है क्यों है, क्योंकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा कम tax लगे ताकि आपकी सेविंग ज़्यादा हो, आपके इनकम, नेट इनकम में थोड़ी बढ़-, बढ़ोतरी हो। तो दैट इज़ द रीज़न ये वीडियो बना रहा हूँ मैं। अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड इसे Subscribe ज़रूर कीजिएगा। Okay, so now I am sharing my screen. Okay, share my screen, yes, okay, we'll go to Elster. Yeah, so अभी आप देख पा रहे होगे एल्स्टर की होम पेज। मैं ऑलरेडी इसमें साइन इन किया हूँ। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको सबसे पहले कौन सा फॉर्म लेना है जिसमें आप रजिस्टर कर सकते हो। आई थिंक पहले वीडियो में मैंने ऑलरेडी बता दिया है, लेकिन आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है application for tax class change, जैसे ही आप जाओगे। अ, दूसरी बात मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि यहाँ पे आपको अ, फाइल में आपके पासवर्ड और ये सब आ गया होगा and that is the prerequisite. Okay, so now I will go to application for tax class change. जैसे ही आप tax class change पे क्लिक करते हो, यहाँ पे आता है कैलेंडर uh, ईयर। तो कैलेंडर ईयर आप uh, जैसे अभी आप कर रहे हो तो 2022 आप कर लो। उसके बाद नेक्स्ट आप जाओगे तो यहाँ पे आपके प्रोफाइल के इंफॉर्मेशन आएंगे। मोस्ट ऑफ द केसेस में ये होगा कि आपको You can directly transfer the data from your profile. तो प्रोफाइल क्या होता है कि जैसे मैंने ऑलरेडी यहाँ पे आप देखोगे कि मैंने यहाँ पे अपनी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई है, तो वही वो ले लेगा वापस। अब यहाँ पे बात करते हैं एंटर tax नंबर। तो यहाँ पे कंट्री आपको सेलेक्ट करना है। अब कंट्री में मतलब कि country is not like Germany और नीदरलैंड्स और France, not like that. Germany में आप कौन से जगह बिलोंग करते हो? फॉर एग्जांपल मैं हेसे रीजन में बिलोंग करता हूँ तो मैं हेसे चूज किया हूँ। अगर आप बर्लिन में बिलोंग करते हो तो आप बर्लिन चूज करो। अगर आपका region let's say for example Rhineland है, राइनलैंड है तो आप ये चूज करो। तो for me it is Hesse, तो मैंने हेसेन चूज किया है, ठीक है। अब tax नंबर आता है। यहाँ पे बहुत लोगों की कंफ्यूजन होती है कि ये tax नंबर क्या है। तो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि जो आपको फाइल मिला है आपके ऑफिस से, वो tax number is not this one, okay. तो यहाँ पे वो मत डालना, क्योंकि अगर डालोगे तो वो गलत होगा। तो इट्स बेटर आप इसको ब्लैंक छोड़ दो, आप इसमें कुछ मत एंटर करो अगर आपके पास इंफॉर्मेशन नहीं है तो, ठीक है। मैंने भी ब्लैंक छोड़ दिया था और यहाँ पे सिलेक्ट कर लो tax number not known. So tax number is not that number which you get from the office. वो लेटर आता है ना जो स्ट्यूरर नंबर होता है, ये जो आपके पे स्लिप में होता है, वो tax नंबर नहीं है। तो इसीलिए बेस्ट है tax नंबर नॉट नोन कर दो। कंट्री में आप फिर से आप ऐसे सेलेक्ट कर लो एंड tax ऑफिस में आप जो भी tax ऑफिस में बिलोंग करते हो वो कर लो। मेरे मेरा tax office Frankfurt Main 2 है तो मैं उसे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट पेज में जाएंगे तो नेक्स्ट पेज में जाओगे तो यहाँ पे आपको आइडेंटिफिकेशन नंबर देना होगा। ये identification number is your tax number जो आपके आ, उसमें आता है, आ, जो आप tax आईडी जब जनरेट होता है सिटी रजिस्ट्रेशन के बाद, वो नंबर आपको यहाँ पे डालना है। फिर ये सारी डिटेल्स है, ये I am sure आपको पता होगा, first name, prefix, surname, name, suffix, date of birth, birth name if applicable, जो भी चीज़ है आप यहाँ पे डाल लो। अगर आपको कुछ डाउट है मुझे मुझसे पूछ लीजिए थ्रू द comment एंड मैं आपको पूरी कोशिश करूंगा कि आपको बता सकूं। ओके, नाउ अभी एक चीज इसमें ध्यान रखिएगा, एप्लीकेंट तो हो गया, एड्रेस में बहुत टाइप के एड्रेस है। आपको यहाँ पे डोमेस्टिक एड्रेस है, पीओ बॉक्स एड्रेस है, एड्रेस अब्रॉड है, तो आपको ये तीनों भरने की जरूरत नहीं है, तीनों में से कोई एक ही भरिएगा। मैं भी वही ट्राई कर रहा था, मैं क्या कर रहा था कि डोमेस्टिक एड्रेस भी भर रहा था, पीओ बॉक्स एड्रेस भी भर रहा था, तो ये जरूरत नहीं है भरने का, ये कहीं भी बताएगा नहीं कोई भी चीज़, ये आपको खुद सीखना होगा। तो मैं जो सीखा हूँ मैं आपको वही चीज़ समझा रहा हूँ। तो इसमें डोमेस्टिक एड्रेस में आप यहाँ का एड्रेस दीजिएगा। फॉर एग्जांपल मेरा यहाँ का एड्रेस जो भी रहता है वो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, तो वही डालिए। एंड पोस्टल कोड, लोकेशन एकदम अच्छे से चेक कर लीजिएगा ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि यहाँ पे सारी कम्युनिकेशन आपको पता है कि पोस्ट ऑफिस के थ्रू आती है। और एल्स्टर एक ऐसा वेबसाइट या आप समझ लो ऐसा माध्यम है जिससे आप ऑनलाइन कम्युनिकेशन कर सकते हो। इवन मैंने Tax class change करने के बाद uh, इनके कंसल्टेंट को फ़ोन किया था एल्स्टर के और उन्होंने बहुत अच्छे से समझाया, दे नो इंग्लिश ऑल्सो। तो अगर आपको कुछ डाउट भी हो जिसमें आपके मान लीजिए आपको इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रहा है तो आप उनको कॉल करके पूछ सकते हो। ओके, फिर ये फ़ोन नंबर आप वही डालना जो जिस पे आ, आपको कॉल आ सके, तो वो नंबर आप डाल दो। एंड उसके बाद मैरिटल स्टेटस आप डाल दो, अगर आप मैरिड हो तभी आपका Tax Class 3 आ, आप करोगे तो वो आप डाल दो। मैरिड आपका मैरिज जो डेट रहेगा वो डाल दीजिएगा। और बाकी सारे इन्फॉर्मेशन अगर आपको सूट करती है तो आप डालिए, नहीं तो it doesn't require. Okay, when we move to next page, यहाँ पे आपको स्पाउस यानी आपके वाइफ या आपके हस्बैंड के बारे में डालना है, तो आप इन आइडेंटिफिकेशन नंबर वही जो आपको टैक्स नंबर उनका मिला होगा वो डाल दीजिएगा, फिर डेट ऑफ बर्थ उनका डालिएगा, एंड यहाँ पे सेम डोमेस्टिक एड्रेस आपका जो होगा वही होगा same. Okay, now you move to the next page. यहाँ पर different sender of the request, ये आपको ज़रूरत नहीं है, इसको आप ब्लैंक छोड़ सकते हो, ठीक है। और next is tax class change, तो आपको यहाँ पे डालना है प्रीवियस Tax Class कॉम्बिनेशन। अगर आपको नहीं पता है कि आपका Tax Class क्या है तो आप बेस्ट है कि आप उनको फ़ोन करके पूछ लें, नहीं तो आप अपने सैलरी स्लिप में देख लें, वहाँ भी लिखा हुआ रहता है। अगर आप पहली बार कर रहे हो और आपकी सैलरी स्लिप भी नहीं आई है और आपने सिटी रजिस्ट्रेशन कराया है स्पाउस के साथ, तो बाय डिफ़ॉल्ट Tax Class 4 होता है, फियर बोलते हैं यहाँ पे 4, तो Tax Class 4 होगा, नहीं तो Tax Class आइंस होगा या तो 1 होगा। ओके, सो ये, ये चीज़ आप समझ लें कि ये इंफॉर्मेशन you know कभी-कभी नहीं प्रोवाइड की जाती है किसी के थ्रू, या कोई ब्लॉग में नहीं मिला था मुझे, तो मैंने बाय डिफ़ॉल्ट मुझे पता था 4 होगा, मैंने ये रिस्क लिया था, मैंने 4 कर दिया। And yes, in salary slip also it was 4। Okay, selection of new tax, tax class combination, तो आप यहाँ पे डाल दो Tax Class. जैसे फॉर एग्जांपल अब यहाँ पे आप देखोगे कि इधर आप देखोगे बहुत सारी एंट्री है, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे यार तो यहाँ 4 है नहीं, 1 नहीं है, मैं कैसे लिखूं। तो आप यहाँ पे 4 4 सेलेक्ट कर लो, ठीक है। इस 4 4 का मतलब है कि आपका और आपकी स्पाउस का दोनों का 4 है, तो this is the by default thing. Okay, और यहाँ पे जब आप करोगे selection of new tax class combination, selected 3 and 5, it means that कि अगर आपका आपके पति डिपेंडेंट वीजा में आया है या आपकी वाइफ डिपेंडेंट वीजा में आई है तो उनको 5 सेलेक्ट करना होगा अगर उनकी सैलरी आपसे कम है तो। अगर वो जॉब नहीं भी कर रहे हैं तो भी यही चीज सेलेक्ट करना होगा एंड आपका 3 हो जाएगा। ओके, जो भी आप एप्लीकेंट भर रहे हो। ओके, Next page, I think that is clear. Now information of the factor method, ये ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें फॉर्म फैक्टर हमने अप्लाई नहीं किया तो हम ये नहीं भरेंगे। फिर नेक्स्ट पेज में जाएंगे, प्रिंट आउट आप ले लोगे एंड uh, इसका प्रिंट आउट लेके आप रख लेना। और उसके बाद जैसे ही आप नेक्स्ट पेज में जाओगे, आप यहाँ पे participation in the preparation of जो भी चीज़ें सेवेंथ वाला, इसमें आप डाल सकते हो, नहीं भी डाल सकते हो, मैंने डाल दिया था। डिफ़ॉल्ट फ्रॉम माई प्रोफाइल आप सिलेक्ट करोगे आ जाएगा। और उसके बाद नेक्स्ट पेज क्लिक कीजिएगा एंड दैट्स इट. अटैचमेंट, ये अटैचमेंट आप कौन सा डालोगे, तो अब देखो मैंने तो डाला था आ, इस अटैचमेंट में अपना tax जो आईडी था वो डाल दिया था। आप भी वही करो कि आप tax आईडी डाल दो और सैलरी स्लिप है तो बहुत ही बढ़िया है, तो सैलरी स्लिप डाल दो। एंड उसके बाद चेक एवरीथिंग पे जैसे ही क्लिक करोगे आपको एरर्स बता देगा, अगर कुछ एरर्स आता है तो। अगर एरर्स नहीं है आप उसको सबमिट करो and that's it, it's done. So अब मैं दिखाता हूं आपको कि मैंने जो Tax Class भरा था। अच्छा, आप ये ये व्यू से आप नेविगेट करके चेक कर सकते हो कि आपने क्या-क्या इंफॉर्मेशन भर दिए हैं। तो वहां पे आप देखो चेक आ चुका है। अगर ये ग्रीन टिक नहीं आता है इसका मतलब आप चेक एवरीथिंग करोगे तो एरर आ जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ, चेक एवरीथिंग किया, यहाँ पे एरर आ गया, ठीक है। तो this is very good thing कि आपको एरर्स भी दिख जाते हैं। और उसके बाद चेक कीजिए, उसके बाद ज़्यादा कुछ नहीं है। नेक्स्ट में आपको आ, आ, ये सेव करना है एंड सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आपको एक मैसेज आएगा, मैं आपको दिखाता हूँ क्या मैसेज आता है। तो अब मैं इसको कर देता हूँ क्योंकि मेरे ऑलरेडी Tax Class change हो गया है तो मुझे फिर से नहीं करना है। So I will go to the home page, exit without saving, and now I go to my magpie, magpie बोलते हैं इसको, ठीक है। और उसके बाद माई uh, इनबॉक्स में जाऊंगा और यहाँ पे आप देखो जब मैंने Tax Class change किया था तो मुझे ये इंफॉर्मेशन देखो, इंफॉर्मेशन अबाउट द सर्टिफिकेट्स आए थे 16 सितंबर को एंड उसके बाद मैंने ये Tax Class change कर दिया था 16 सितंबर को ही। और उसके बाद एक ट्रांसफर टिकट आप देखोगे जनरेट होगा, ओके। तो ये जनरेट हो जाने के बाद आपका प्रोसेस खत्म। अब मैं इस पे जाता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि सबमिटेड फॉर्म्स आप यहाँ से चेक कर सकते हो। तो ये सबमिटेड मेरा फॉर्म्स है और yes that this is it. तो ये मैंने ये सारे फॉर्म भरे थे और यहाँ पे देखो फोर फोर थ्री फाइव और ये अपना एड्रेस दिया था। So this is very straight forward, बहुत ही आसान है, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, आपको ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं है कि आप जाओ उनके पोस्ट ऑफिस में जाओ या उनके ऑफिस जाओ फिर वहाँ पे लेटर ड्रॉप करो, फिर वेट करो कि वो लेटर लेके उसके बाद चेंज करे। It's best way to I think to change the tax class because आप इसको ट्रैक कर सकते हो और इसमें आप चेक कर सकते हो कि आपका Tax Class जो है कौन सी कंपनी रीड कर रही है, वो भी इंफॉर्मेशन आपको पता चल जाएगा। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो एंड अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि वो अगर ऑफलाइन कर रहे हैं ये प्रोसेस तो उन्हें आसानी हो। और बस इस चैनल को Subscribe कीजिए एंड बस हमें प्यार देते रहिए एंड हम इसी तरह वीडियो बनाते रहेंगे। नेक्स्ट वीडियो मैं बनाने वाला हूँ क्योंकि मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं ऑन द वीडियो जो मैंने वीज़ा पे डाला था, तो मैं डिपेंडेंट वीज़ा का एक पूरा कैसे भरते हैं वो भी बताऊंगा। तो बस स्टे ट्यून, जल्दी वो वीडियो वीडियो आने वाला है। एंड फिर अगर कुछ डाउट्स हो तो आप प्लीज़ हमें ज़रूर बताइएगा। तो yes I think I have okay एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, section information of electronic wage tax card, इस पर आप जब क्लिक करोगे तो आपको जैसे आप नेक्स्ट पेज करते हो तो uh, मेरा एक्चुअली हो गया था इसलिए मैं इसमें नहीं जाऊंगा। Let me just go to my inbox. यहाँ पे आप जैसे वो क्लिक करोगे तो आपको इलेक्ट्रॉनिक वेज कार्ड के बारे में आपको बता देगा कि uh, आप आपका पहले Tax Class क्या था, Tax Class बाद में क्या है, तो ये सारे इन्फॉर्मेशन आपको इसमें मिल जाएंगे, बट आपको वहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। Okay, so and you have to wait जब वो इन्फॉर्मेशन आ जाता है, ठीक है। तो just an additional information, it's just you kind of you know data which is there and you can use it, that's it. Okay, so thank you guys and I hope ये वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and subscribe to our channel which is DesitravellerRashmi. So bye bye and take care.